तो चलिए फटाक से हम इस डिज़ाइन को तैयार कर लेते हैं। डिज़ाइन को तैयार करने के लिए मेरे पास पहले से एक इमेज है जिसमें कोई भी इफेक्ट नहीं है, तो इन सबको हम यहाँ से डिलीट करते हैं। इसको भी डिलीट कर देते हैं और इस वाले इमेज को यहाँ पे हम रख देंगे। उसके बाद हमको क्या करना है, शैडो टूल। चाहे आप कोई भी CorelDRAW वर्जन यूज़ कर रहे हो उसमें शैडो टूल ज़रूर होता है। तो आप ढूंढ लीजिएगा कि आप में कहाँ है, मेरे में तो यहाँ पर है। इस पर हम क्लिक करेंगे, इस पर शैडो लिखा है, इस पर क्लिक कर देंगे और ऊपर से खींच करके नीचे ला देंगे। एक चीज़ और नोट रखिएगा कि इस डिज़ाइन को तैयार करने के लिए आपके पास जो इमेज होगा वो ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, यानी उसके पीछे कोई बैकग्राउंड नहीं होना चाहिए, पीएनजी बैकग्राउंड होना चाहिए। ये हमने खींच लिया। उसके बाद ये जो बीच में आप एक छोटी सी लाइन देख रहे हैं, इसको पकड़ के बिल्कुल नीचे कर देंगे। नीचे कर देने से जो हमारा शैडो है, यानी जो इसकी परछाई है, वो डार्क हो जाएगी, गाढ़ी हो जाएगी। लेकिन ये तो अभी ब्लैक है, हमको वाइट करना है। ऊपर आ जाएंगे, यहाँ पे ब्लैक कलर है, इस पर क्लिक करेंगे और इसको हम वाइट सेलेक्ट कर लेंगे। वाइट सेलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे कुछ भी आपको नहीं दिख रहा होगा, तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं। इसके बगल में यहाँ पे देखिए मल्टीप्लाई लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद ऐड पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप ऐड पर क्लिक करेंगे, इसके बगल में ये ब्राइटनेस यानी ये ग्लो वाला इफेक्ट आ जाएगा। तो है ना बिल्कुल कमाल का और बिल्कुल ही ईजी। ज़रूर जाएं, ट्राई करें।